हेलो दोस्तों, सुप्रभात, स्वागत है आप सब लोगों का Hello Teachers पर। और आप स्टार्ट कर रहे हैं आज यानी महेंद्र सर के साथ UPTET के कुछ पुराने पेपर को सॉल्व करते हुए। तो फटाफट से एक बार सब लोग आ जाइए, क्लास स्टार्ट हो चुकी है। अपने दोस्तों को बता दीजिए, सेशन को भी जल्दी से लाइक और शेयर कर दो भाई। चलिए तो स्टार्ट करते हैं बेसिक इंट्रो के साथ। आपके कमेंट के लिए मैं अपने मोबाइल पर स्टार्ट कर देता हूँ क्लास, बस एक मिनट। ठीक है, Ekta Singh good morning, good morning. आप हैं Hello Teachers पर, जो है अनअकैडमी का एक हिस्सा। अनअकैडमी इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म के तौर पर है। मेरे बारे में आप लोग जानते ही हैं। इसके अलावा अनअकैडमी एप्लीकेशन पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं Mahendra Singh Mehra के नाम से। क्या मिलता है आपको यहाँ पर? तो आप डेली लाइव क्लासेस देखते हैं, आप टेस्ट और क्विजेस देखते हैं, आप देखते हैं स्ट्रक्चर्ड कोर्स। इसके अलावा है अनलिमिटेड एक्सेस, एक सब्सक्रिप्शन और आपके सामने सभी प्लस एजुकेटर की क्लासेस ओपन हो जाती हैं। लेकिन प्लस के अलावा फ्री क्लासेस मिलती हैं। अनअकैडमी एप्लीकेशन पर जो स्पेशल क्लास करवाई जाती है वो फ्री है आपको एप्लीकेशन का एक्सपीरियंस देने के लिए। और यूट्यूब पर आप जानते ही हैं सभी क्लासेस फ्री ही प्रोवाइड करवाई जाती हैं आपको। कुछ नए जो कोर्स स्टार्ट हो रहे हैं उनके बारे में आप अनअकैडमी एप्लीकेशन डाउनलोड करो। फ्री क्लासेस के लिए एम एस एम कोड को आप लागू कर सकते हैं और नई क्लासेस यानी कि जो अपकमिंग प्लस क्लासेस है उनको देखने के लिए भी वहां से चीज़ों को चेक कर सकते हैं, ट्रैक कर सकते हैं, प्रिपरेशन कर सकते हो, उसको ट्रैक कर सकते हो फ्री मॉक टेस्ट के द्वारा। और मॉक टेस्ट फ्री करने का कोड एम एस एम है, ये आपको पता ही है। आर्यन भाई very good, good morning. Unacademy का एडवांटेज क्या है अनअकैडमी पर आने का? तो शेड्यूल्ड प्री डिसाइडेड है, रैंडमली क्लास नहीं होती है, लैंग्वेज बैरियर नहीं है, अलग-अलग प्रकार की तमिल तेलुगु जैसी सभी भाषाओं में सोलह भाषाओं में आप सीख सकते हैं। वीडियो को लाइव देख सकते हो, चाहो तो डाउनलोड कर लो, इट्स डिपेंड ऑन यू, आप पर निर्भर करता है कि आप किस तरीके से देखना पसंद करते हैं।
इसके अलावा जिन भी मेरे दोस्तों को प्लस सब्सक्रिप्शन लेना है, ठीक है, वो MSM कोड यूज कर सकते हैं 10% डिस्काउंट के लिए। फिर उसके बाद कॉइन्स का एडिशनल 10% डिस्काउंट लेना मत भूलना। इस तरीके से 2 साल का सब्सक्रिप्शन केवल 5800 में और 1 साल का सब्सक्रिप्शन आपको 4800 में मिल जाएगा। दोनों पर बैंक का नो कॉस्ट EMI का ऑफर भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। ठीक, अनअकैडमी एडवांटेज, एजुकेटर से इंटरेक्शन का मौका, डाउट क्लियरिंग, हर चौथी क्लास, हर फोर्थ सेक्शन डाउट क्लियरिंग मिलता है आपको। लाइव पोल में पार्टिसिपेट करते हो आप, टेस्ट और क्विजेस करते हो, रिपोर्ट एनालाइज करते हो और पीडीएफ डाउनलोड भी यहाँ से कर पाते हो। हाँ, क्या होने वाला है तो भैया देखो, CTET की तैयारी जिनको करनी है ना, 6 महीने का कोर्स पूरा बैच आ रहा है, उसके लिए एनरोल हो सकते हो आप। एक और बैच आपको UPTET का मिल रहा है, उसको भी आप एनरोल कर सकते हो उसमें भी। और क्या मिलता है आपको, आज हम करने वाले हैं UPTET 2011 और 2012, 12 में तो पेपर ही नहीं हुआ था, 2013 का पेपर सॉल्यूशन। ठीक है, तो भाई सबसे पहले तो फटाफट से सेशन को शेयर कर दो, आराम आराम नहीं है भाई, फटाफट सेशन को शेयर करना है और अपने दोस्तों को बताना है कि क्लास स्टार्ट हो चुकी है। करें सेशन स्टार्ट, बोलो भाई जल्दी। चलिए, तो ये रहा आज का पहला प्रश्न। वह लवण जो जल का अवशोषण कर लेता है, ठीक है, the salt that absorb water is called. वह लवण जो जल का अवशोषण कर लेता है उन्हें क्या कहा जाता है? सब सो रहे हैं, कोई नहीं आया, सब बीमार है। एक पुराना ऐड मुझे ध्यान आ गया, कहाँ गए सब लोग के नाम से, <laughs> आर्यन। तो इनको कहना पड़ेगा लाइफ बॉय से ना हो, तंदुरुस्ती है जहां, लाइफ बॉय है वहां। चलो जी, तो जल का अवशोषण करने वाले को कहा जाता है हाइड्रोस्कोपिक लवण। हाइड्रोस्कोपिक लवण, इस प्रकार के लवण का एग्जाम्पल अगर मैं दूं तो वो है आपका साधारण नमक, यानी कि NaCl। तो NaCl क्या है, एक हाइड्रोस्कोपिक लवण है, यानी कि वो कोई भी पदार्थ जैसे नमक है या फिर हम चूने की बात कर लेते हैं, वो जो पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है वो हाइड्रोस्कोपिक कहा जाता है। ठीक, अगला, पारिस्थितिकीय तंत्र एवं प्राकृतिक अधिकारों का संरक्षण तथा उनके प्राकृतिक वातावरण में प्रजातियों का जीवन सक्षम जनसंख्या का रखरखाव एवं प्रतिप्राप्ति के लिए रिक्त पद है। क्वेश्चन समझ नहीं आया लग रहा है मुझे। क्वेश्चन कह रहा है कि किसी भी प्राणी, किसी भी जीव का संरक्षण करना है हमें, किसी भी जीव का संवर्धन करना है हमें, ठीक है, तो संरक्षण और संवर्धन जब इसका हम इसके प्राकृतिक आवास में करेंगे, इसका संरक्षण संवर्धन इसी के प्राकृतिक <coughs> इसी के प्राकृतिक आवास में करेंगे तो क्या कहा जाएगा? तो इसको कहा जाता है इन सिटू कंजर्वेशन। क्या कहा जाएगा? बिल्कुल इन सिटू स्वस्थाने, इन सिटू कंजर्वेशन। अब जब सेम हो किसी जीव का संरक्षण उसके प्राकृतिक नहीं, उसके प्राकृतिक आवास के बाहर, ठीक है, ध्यान से समझ लेना क्या बोल रहा हूं मैं, उसके प्राकृतिक आवास के बाहर किया जाता है तब एक्स सिटू कंजर्वेशन आएगा। बात समझ में आ गई? जीवों का संरक्षण और संवर्धन, मतलब हिंदुस्तान का जीव है अमेरिका में जाकर के बचा रहे हैं, तब एक्स सिटू कंजर्वेशन आएगा। और जब अमेरिका का जीव है और अमेरिका में ही बचा रहे हैं तो इन सिटू कंजर्वेशन आएगा। ठीक, <coughs> चलो आगे देखते हैं। अगला, समुद्री कछुए, जो समुद्री कछुए जिनको जीवनी देवास में कहा जाता है, क्योंकि वे 150, यहाँ कुछ गड़बड़ है, जीवनी देवास नहीं बोला जाएगा इसको, समुद्री कछुए जीवनी देवास नहीं बोला जाएगा, इनको क्या बोला जाएगा? जीवित दानव कहा जाता है इनको। 150 सालों से भी अधिक समय से पृथ्वी पर उपस्थित है, महाद्वीपों के अलावा जल में पाए जाते हैं। इन पांच प्रकार के कछुओं की प्रजाति में सबसे अधिक जनसंख्या किसकी हमें मिल जाती है? हाँ, जीवंत।
<clears throat> चलो सबसे अधिक जनसंख्या मिलेगी, बिल्कुल ठीक है, सी ओलिव रेडल, इसके लिए जो फेमस है वो चिल्का झील फेमस है, इसके लिए प्रसिद्ध है चिल्का झील उड़ीसा की। ठीक है, ये पॉइंट ध्यान रखते हुए चलना। अगला पॉइंट, एक मिनट, सेकंड का क्या होगा कह रहे हो? नहीं, सेकंड का सी <clears throat> पाखी जी, पंखी, पंखी जी स्वस्थाने बोला गया है, बोला है कि उनके प्राकृतिक अधिकारों का संरक्षण उनके प्राकृतिक आवास में किया जा रहा है। तो जब उसी प्राकृतिक आवास में किया जाता है तब इंसिट्यू कहा जाता है, जब उसके प्राकृतिक आवास के बाहर सं, सं, संरक्षण किया जाता है तब एक्स सिट्यू कहा जाता है। अगला, विश्व ऊष्मायन के लिए कौन सा एक कारक इंपॉर्टेंट है? विश्व ऊष्मायन के लिए कौन सा कारक इंपॉर्टेंट है? तो बताइए आंसर क्या होगा? चलो आंसर वाहनों से निकलने वाली गैस होगी, जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण कही जाती है, वाहनों से निकलने वाली gas, gas fired from vehicles. ठीक, अगला, धातु में प्रस्तर किसे कहा जाता है? अब ये धातु में प्रस्तर क्या होता है? ये है मेटेलिक स्टोन। देखो कभी भी पेपर में फिर से बता रहा हूँ कि पेपर जल्द ही आने वाला है, जब आपके पेपर में हिंदी और इंग्लिश दोनों में दिया रहता है, अगर हिंदी में समझ में ना आए तो एक बार इंग्लिश में देख लो, और अगर इंग्लिश में समझ में ना आए तो एक बार हिंदी में देख लो, आपको क्वेश्चन समझ में आ जाएगा, क्वेश्चन गलत नहीं होगा। हमारा प्रमुख उद्देश्य क्वेश्चन सही करना है निश्चित समय के अंदर, समय की पाबंदी बहुत जरूरी है। ठीक है, तो धातु में प्रस्तर कहा जाता है अयस्क को। किसे कहा जाता है? ओर को कहा जाता है अयस्क। अयस्क क्या है? एक यानी कि खनिज का अशुद्ध रूप है। ठीक है, खनिज कह लूं या फिर ये कह लूं कि धातु का ये एक अशुद्ध रूप है। इसी ओर को शुद्ध करके फिर क्या बनाया जाता है? किसी भी धातु को प्राप्त किया जाता है। श्वेता जैन जी, बात तो यही है, ये है UPTET, ये है UPTET. यहाँ जो होता है, जो दिखता है वो होता नहीं है। लगता है कि गाड़ी पलट गई है, लेकिन पता नहीं पलटी या नहीं पलटी। वैसे ही लगता है पेपर सेकंड है, लेकिन है ये पेपर फर्स्ट EVS 2011। समझ में आ गया?
<clears throat> समझ में आ गया पॉइंट? चलो, तो यूपी का पेपर यूपी के तरीके से अजीब गरीब। अगला, पेड़ पौधे और प्रदूषण को हटाते हैं क्योंकि वो अवशोषित कर लेते हैं किसका? <laughs> चलो भैया आर्यन छोड़ो यार, राजनीति की बातें नहीं करते हैं, और योगी जी को पता चल गया तो फिर बोलेंगे भैया कौन है वो लोग, जरा उठाइए गोरखपुर से और गाजियाबाद से, है मिलना चाहते हैं उनको, हम हमारे कैबिनेट में शामिल करेंगे। चलो, वायु प्रदूषण को हटाते हैं क्योंकि वह अवशोषित कर लेते हैं किसका? कार्बन डाइऑक्साइड का, कार्बन डाइऑक्साइड का। ठीक है, तो आंसर सेकंड मिल जाएगा। ठीक, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया पता ही है आपको, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया, और इसमें कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण होता है और ऑक्सीजन का क्या होता है? उत्सर्जन हमें मिल जाता है, ऑक्सीजन का उत्सर्जन हमें मिल जाता है। अगला सी हो गया, सी हो गया, नहीं बी करना है इसको, गलत है ये, गलत है ये, किसने टाइप करा भाई, किसने टाइप करा ये, सी करो इसे। कहाँ गया, कहाँ गया, ये है, ये है, ये है कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, आंसर ये देखो करेक्ट हो गया डर के मारे, योगी जी का खौफ। भूकंप को किसमें मापा जाता है? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा और आसान क्वेश्चन मिलता है, बताइए भूकंप को किसमें मापा जाएगा? तो सिंपल सीधा सा पॉइंट है, भूकंप को मापने वाले यंत्र इंस्ट्रूमेंट को कहा जाता है सिस्मोग्राफ। भूकंप की स्टडी को कहा जाता है सिस्मोलॉजी। ठीक है, और इंस्ट्रूमेंट को कहा जाता है Richter scale. Richter scale. Decibel किसके लिए है? तो यही एक ध्यान रख लेना, वो ध्वनि के लिए हमें मिल जाता है, डेसिबल साउंड्स के लिए हमें मिल जाता है। ठीक है, अगला पॉइंट, <clears throat> महासागरों में पानी बढ़ रहा है, क्यों बढ़ रहा है? ध्रुवीय प्रदेश से बर्फ पिघल रही है, बारिश बहुत हो रही है सर आजकल, या एसिड रेन ज्यादा हो रही है इसलिए पानी पिघल रहा है, या कोई है ही नहीं आंसर, इनमें दिया ही नहीं गया है। ऐसी सर क्वेश्चन पूछ रहे हो आप लोग, ठीक, बताओ जल्दी। हाँ, एर्थ का ए बिल्कुल सही जवाब है। सबसे महत्वपूर्ण कारण ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ध्रुवों की पिघल रही है बर्फ, और वो बर्फ पिघल पिघल करके सारी सागरों में मिलेगी और सागरों का पानी का स्तर बढ़ता चला जा रहा है। ठीक है, स्केल पर डिस्ट्रक्शन ऐसे दिखाता है कि जो रिएक्टर स्केल होता है असल में एक ये जैसे ग्रामोफोन नहीं होता है कि एक सुई घूमती रहती है और रिकॉर्ड बजता रहता है, वैसे ही एक पेपर सा लगा होता है जो पेपर आगे को चलता है और यहाँ से इंस्ट्रूमेंट अगर आप देखोगे तो पता चलेगा, यहाँ से इस तरीके से एक सुई, एक पेंसिल लगी रहती है, जो पेंसिल ऐसे ऐसे हिलती रहती है। जितना ज्यादा पृथ्वी पर कंपन होगा उतनी ज्यादा, देखो हल्का कंपन तो यूं यूं करके कर चलता रहेगा पेंसिल, ज्यादा कंपन तो फिर यूं यूं चलता रहेगा, फिर और ज्यादा ऐसे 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 इस तरीके से चलता है। तो जितना ज्यादा कंपन होता है उतना ज्यादा खतरनाक तरंगे पृथ्वी पर, उतना ज्यादा रिएक्टर स्केल का भूकंप पृथ्वी पर आया हुआ है, ये माना जाता है। ठीक है आर्यन, ओके, समझ में आ गया पॉइंट। आगे देखते हैं भाई आप। <clears throat> नेक्स्ट पॉइंट, वातावरण। वातावरण में अत्यधिक हानिकारक सल्फर मिश्रित गैस कौन सी है? सबसे ज्यादा सल्फर मिश्रित gas, simple S sulphur, H two S, S F six या एस ओ टू। तो सबसे ज्यादा जो सल्फर मिश्रित गैस हमें मिल जाती है, सोचिए आप तब तक कौन सी होने वाली है। चलिए एस ओ टू बता रहे हैं आप। <clears throat> ठीक, तो आंसर बिल्कुल ठीक आ रहा है, वो हमारे सामने मिल जाता है। कौन सी गैस है वो? एस ओ टू। ये सबसे ज्यादा सल्फर मिश्रित गैस हमारे वायुमंडल में पाई जाती है और इसका वजह से क्या होती है, एसिड रेन हमें मिल जाता है। और यही गैस जब स्मॉग में मिलती है तो हमारी आंखों में जलन पैदा करने का भी काम करती है। ठीक है, ओके, एक तरीके फास्ट करवा देते हैं। चलो आप, वायु प्रदूषण को कम किया जा सकता है किसके द्वारा, जरा बताएंगे मुझे आप।
वृक्षों के द्वारा वायु प्रदूषण को कम किया जा सकता है, बहुत सिंपल है, क्योंकि वृक्ष बहुत सारी गैसों को अवशोषित करने का काम करते हैं। नेक्स्ट, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? वेरी सिंपल क्वेश्चन, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? पांच जनवरी, पा, पांच नवंबर, पांच जनवरी, पांच जून, पांच सितंबर। तो पांच जून इसका आंसर हमें मिल जाता है। पांच सितंबर को क्या मनाया जाता है? टीचर्स डे मनाया जाता है पांच सितंबर को। ठीक है, अगला पॉइंट, सूर्य की हानिकारक किरणें पृथ्वी से, हानिकारक किरणें से पृथ्वी का कौन सा स्थान सुरक्षित रखता है? आयन मंडल बचाता है, ओजोन मंडल बचाता है, क्षोभ मंडल बचाता है या चुंबक मंडल मैग्नेटोस्फीयर बचाता है? ठीक है, बताएंगे। सूर्य की हानिकारक किरणें, हानिकारक किरणें कौन से? सूरज से यूवी रेज, अल्ट्रावायलेट किरणें जो निकल रही हैं, उन अल्ट्रावायलेट किरणों से ओजोन परत बचाने का काम करती है। ठीक है, ओजोन परत कहाँ पर पाई जाती है? तो ये समताप मंडल में पाई जाती है, इसीलिए समताप मंडल को हम ओजोन मंडल भी कहते हैं। ठीक, अगला पॉइंट, किसी जगह का फ्लोरा और फौना किसे निर्धारित करता है? तो बहुत सिंपल सा पॉइंट है, फ्लोरा मीन्स फ्लावर, फ्लावर मतलब क्या हो गया? पेड़ पौधे। ठीक है, तो एक तो हो गया पेड़ पौधे और फौना ये हो गया है जंतु यानी कि जानवर, तो इसलिए आंसर इसका ए हमें मिलेगा, flora and fauna A answer है। अगला, पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण। तो पारिस्थितिकी तंत्र का मतलब क्या होता है? अबायोटिक प्लस बायोटिक, की मतलब एक ऐसी जगह जहां पर अबायोटिक और बायोटिक आपस में इंटरेक्ट हों, आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हों। तो जब ये आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं तो क्या मिल जाता है हमें? आंसर मिल जाएगा तालाब। आंसर क्या हो जाएगा? तालाब हमें मिल जाएगा, क्योंकि हवा, पानी और मिट्टी ये तीनों की तीनों चीजें अबायोटिक हमें मिल जाती हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, <clears throat> कौन सा जीवीय कारक नहीं है? जीवीय कारक का मतलब बायोटिक फैक्टर नहीं है। कौन सा? कौन से पेड़ पौधे हैं, जंतु हैं, सूक्ष्म जीव, प्रस्तर। तो देखो अगर हिंदी में देखें तो अगर ये तीनों हैं तो आंसर प्रस्तर ही होगा, और अगर इंग्लिश में देखो तो स्टोन। अब समझ में आ गया प्रस्तर का मतलब क्या है, पत्थर है या फिर चट्टान है। ठीक, अगला पॉइंट, अधिकतर पेड़ पौधे कहाँ पर पाए जाते हैं? स्थल मंडल में पाए जाते हैं, जलमंडल में, वायुमंडल में या प्रकाश मंडल में? तो अधिकतर पेड़ पौधे कहाँ पर पाए जाएंगे?
अधिकतर पेड़ पौधे कहाँ पर पाए जाएंगे? स्थल मंडल, जलमंडल, वायुमंडल या प्रकाश मंडल? क्या इसका आंसर होगा? तो बिल्कुल ठीक है, आंसर की हम बात कर लेते हैं। अधिकतर पेड़ पौधे पाए जाते हैं हमारे स्थल मंडल में। अधिकतर पेड़ पौधे जमीन पर पाए जाते हैं, लिथोस्फीयर में पाए जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। अन्य मृत्यु जंतुओं पर निर्माण करने वाले प्राणियों को कहा जाता है। हम्म, अन्य मृत, मृत्यु नहीं है ये, यहाँ पर क्या आएगा? मृत जंतुओं पर निर्माण नहीं होगा, ये आएगा निर्भर रहने वाले प्राणियों को क्या कहा जाता है? निर्भर रहने वाले प्राणियों को क्या कहा जाएगा? पैरासाइट, डिकम्पोजर, स्कैवेंजर या ओमनीवोरस। तो आंसर आसान सा है, 17 का सी बता रहे हैं एकता जी, भाई बहुत बढ़िया। आंसर क्या मिलेगा इसका हमें? इनको कहा जाता है स्केवेंजर्स। स्केवेंजर जिसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है मृतभक्षी। मृतभक्षी, मरे हुए जीवों को खाने वाला। एग्जाम्पल के तौर पर हम लिख लेते हैं गिद्ध। एग्जाम्पल के तौर पर गिद्ध की हम बात करते हैं। 19 नंबर क्वेश्चन, सीएनजी का संक्षिप्त रूप, तो, तो सीएनजी, ठीक है, सी जी कर लो, सीएनजी, सीएनजी के कंपोनेंट कौन से हैं? तो सीएनजी के कंपोनेंट में सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट ध्यान रख लेना, वो मीथेन हमें मिल जाता है, और ये है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। क्या है ये? Compressed natural gas. It is a petroleum product, it is a petroleum product. अगला पॉइंट देखते हैं इसके बाद, बी आंसर आ चुका है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व ऊष्मायन के लिए प्रमुख कारक है? अब आप बोलोगे सर ये विश्व ऊष्मायन होता क्या है, ये विश्व ऊष्मायन क्या होता है? तो एक बार इंग्लिश में देख लो, वर्ड ऊष्मान, ओहो इसमें लिखा नहीं है, इसको कहा जाता है ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग, विश्व भूमंडलीकरण। इसका सबसे इंपॉर्टेंट जल प्रदूषण की वजह से नहीं, मृदा की वजह से नहीं, ध्वनि की वजह से नहीं, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ रही है तो आंसर क्या हो जाएगा? वायु प्रदूषण। आंसर क्या हो जाएगा? वायु प्रदूषण के कारण ये ज्यादा हो रहा है। ठीक है।
प्रिया मिश्रा जी, आयुष सर अभी घूमने गए हुए हैं, ठीक, तो भाई थोड़ा उनको समय भी घूमने का दे दो, मेरे ख्याल से दो तीन दिन के बाद आ जाएंगे, तो मंडे ट्यूसडे तक में, मंडे तक में तो खैर क्या, ट्यूसडे या वेडनेसडे में तो क्लास ले लेंगे वो। ठीक है प्रिया, ओके। महासागर पृथ्वी के अधिकांश जगह पर फैला हुआ है, आवृत किया हुआ है। कितने भाग के बराबर है महासागर हमारी पृथ्वी में, बताओ? महासागर हमारी पृथ्वी के कितने प्रतिशत भाग में है? Three by four, one by two, one by four, two by three. तो आंसर क्या मिलेगा? निशा ने बता दिया ए, ए थ्री बाई फोर। देवेंद्र तीन बटे चार भाग में महासागर फैला हुआ है। तो महासागर जो फैला हुआ है वो लगभग सत्तर प्रतिशत के आसपास में फैला हुआ है। ठीक, महासागर कितने में मिलता है हमें? लगभग सत्तर प्रतिशत भाग में हमें मिल जाता है। और अगर हम बात कर लेते हैं जल, थल, वायु की, तब आंसर दो बाई तीन भाग में हमें मिलेगा। ठीक है, आंसर क्या मिलेगा? दो बाई ती, तीन, यानी कि टू बाई थ्री पार्ट इसका हो जाएगा। दोनों चीज ध्यान रखो, बड़ी गड़बड़ कर देते हैं ये। जब हम दो बटे तीन कहते हैं तो जल, थल और वायु के हिस्से की बात करते हैं, और जब सत्तर परसेंट की बात करते हैं तो कंप्लीट पृथ्वी के धरातल के सत्तर प्रतिशत की बात करते हैं। आंसर दो बटे तीन है, ध्यान रखना, तीन बटे तीन नहीं, तीन बटे चार नहीं मिलेगा हमें। ठीक है, अगला, स्टैग्लेटाइट और स्टैग्लोमाइट कहाँ पर होते हैं, किससे बनते हैं? तो स्टैलेक्टाइट और स्टैग्लोमाइट का अगर ये पूछ ले कि निर्माण कहाँ होता है तो ध्यान रख लेना, इनका निर्माण चूना पत्थर की गुफाओं में हमें मिलता है। कहाँ पर? मान लो ये जमीन है, ये चूना पत्थर की गुफाएं मिल रही हैं, ठीक है, तो जमीन ऊपर से नीचे की ओर इस तरीके से कुछ लंबी लंबी नुकीली सी चीजें लटकी हुई हमें मिलती हैं। ठीक, थोड़ा सा अगर, अगर आप जाओगे तो इस तरीके से भी ये हमें मिल जाता है बहुत बार, और कुछ नीचे से इनके ही नीचे इस तरीके से दिखाई दे जाते हैं हमें। ठीक है, तो जो ऊपर से लटक रहा है तो वो तो हो गया स्टैग्लेटाइट, और जो नीचे से लटक रहा है यानी कि नीचे से ऊपर की ओर चढ़ रहा है वो हो गया स्टैग्लमाइट। ठीक, ये यहाँ पर हम देखते हैं। बसंत कुमार भाई स्वागत है आपका, आप नए हैं तो समझते हुए चलिए। और चूना पत्थर का निर्माण मतलब कैल्शियम कार्बोनेट का ये बना हुआ है। अब बात समझ में आ गया, चूना पत्थर जैसे ही पानी से पिघल पिघल कर ये ऊपर से नीचे की ओर टपकते हैं तो इस तरीके से नुकीले नुकीले और नीचे इकट्ठा होने की वजह से ऊपर को ऐसे ही कील से चलते चले जाते हैं ये। ठीक है, अगला, निम्नलिखित में से कौन सा वायु प्रदूषण का एक उदाहरण मिलता है हमें? भाई वायु प्रदूषण किसकी वजह से होता है? धुएं और कुहासा की वजह से, वाहनों से निकलने वाली गैस के कारण, जलती हुई लकड़ी या चारकोल के कारण, या उपरोक्त सभी। सरकारी आंसर बिल्कुल ठीक बोला, आंसर बिल्कुल ठीक है, उपरोक्त सभी। वायु प्रदूषण का कारण ये सभी हमें मिल जाते हैं, जो भी धुआं छोड़ रहे हैं वो सब वायु प्रदूषण फैलाने का काम कर रहे हैं। अगला पॉइंट, भारत का दूसरे देशों में प्रदूषण को रोकने के लिए, भारत और दूसरे देशों में प्रदूषण को रोकने के लिए बनाए गए नियम डैश का प्रयोग रोकते हैं। भारत और दूसरे देश प्रदूषण को रोकने के लिए, क्या बात है देवेंद्र कुमार, नई वाली मिठाई लाए करें, बिल्कुल सही बात कर रहे हैं भाई। नए नया पहली बार किसी के यहाँ आते तो मिठाई के साथ आते हैं। <laughs> चलो, तो ये प्लास्टिक के थैलों का इस्तेमाल रोकने का काम करता है। क्या करता है? प्लास्टिक के थैलों का इस्तेमाल, ठीक है, क्योंकि प्लास्टिक के थैले नॉन बायोडिग्रेडेबल हैं। ये ये क्या है? ये नॉन बायोडिग्रेडेबल है, इसलिए इनको ये रोकने का काम करता है। हवा में उपस्थित ऑक्सीजन का प्रतिशत भाई इसको बताने की जरूरत तो नहीं है। नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, आर्गन और कार्बन डाइऑक्साइड। नाइट्रोजन 78, ऑक्सीजन लगभग 21, आर्गन 0.95 के आसपास, और यह 0.03। तो ये क्या है आंसर? ए हमें मिल जाता है। तो चारों पॉइंट याद रखना है आप लोगों को, समझ में आ गया पॉइंट। अगला डी हो चुका है। नेक्स्ट, परम तापमान कौन सा होता है? परम तापमान, ठीक है, यानी कि अल्टीमेट टेम्परेचर, परम तापमान अल्टीमेट टेम्परेचर कौन सा होता है ये जरा बताएंगे, ठीक है। <clears throat> चलो आंसर बात कर लेते हैं, आंसर की बात कर लेते हैं। जो परम तापमान माना जाता है वो है केल्विन को। वो क्या है? केल्विन को माना जाता है, ठीक, केल्विन को भाई बिल्कुल ठीक है। सब नहीं आएगा प्रिया, केल्विन आएगा। प्रिया ने ठीक है, सब सब करते करते केल्विन पर पहुंच गए आखिरकार। अगला, प्रकाश संश्लेषण कौन करता है? सभी पेड़ पौधे के द्वारा होगा, सभी जीव जंतुओं के द्वारा होगा, सभी हरे पेड़ पौधों के द्वारा होगा, या वायरस भी करेंगे भाई। कोविड नाइन्टीन का वायरस प्रकाश संश्लेषण के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्या बात है, अनुराग सिंह ने बता दिया। <clears throat> सर गोवा घूमने ले चलो ना। अनुराग भाई, आयुष सर हाँ बिल्कुल वहीं पर ही हैं। ठीक है, तो सर ने आपको इनवाइट नहीं किया क्या? हम्म, हाँ प्रीवियस ईयर है ये, बिल्कुल प्रीवियस ईयर प्रिया। तो प्रकाश संश्लेषण ध्यान रखना केवल हरे पेड़ पौधे करते हैं। प्रकाश संश्लेषण कौन करते हैं? केवल हरे पेड़ पौधे करते हैं, सभी पेड़ पौधे नहीं करेंगे। आंसर सी हमें मिलता है। वो नहीं किया इनवाइट। चलिए भाई, तो मैं आपको इनवाइट करता हूं कि चलो गोवा चलते हैं। ठीक है, मुझे <laughs> चलो भाई देवेंद्र, मुझे आप लोग गोवा में जहां आयुष सर ठहरे हुए हैं वहीं मिल जाना, मैं वहीं मिलूंगा। ध्वनि प्रदूषण किसके द्वारा मापा जाता है? तो ध्वनि प्रदूषण मापा जाता है डेसिबल में, डेसिबल में मापा जाता है ध्वनि प्रदूषण। ठीक है, ये पॉइंट ध्यान रख लेना। ध्वनि प्रदूषण की जो इकाई है वो डेसिबल है। एक्चुअल में यूनिट बेल बोली गई है, लेकिन डेसिबल एक छोटी यूनिट हमें मिल जाती है। ठीक है, बीएड के फॉर्म अविनाश यार ये तो अभी नहीं पता मुझे, चेक करना पड़ेगा इसमें। निम्नलिखित में से कौन सी अंतर्राष्ट्रीय संस्था पूरे विश्व में पर्यावरण सुरक्षा की देखभाल करती है? ये कुछ पर्यावरण के बारे में। W W F, W H O, PETA, U N. W W F की फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म मिलती है world wild life fund. W H O क्या है? World health organisation. PETA क्या है? Peoples for ethic treatments of animal, peoples for ethic treatment of animal. UN क्या है? United nation. अगर इसमें से मैं प्रैक्टिकली आंसर देखूं तो भैया आंसर तो कोई नहीं है, इनमें से तो आंसर कोई भी नहीं हमें मिल जाता है। ठीक है, Peoples for the ethical treatment of animals, बिल्कुल ठीक। तो आंसर इनमें से कोई नहीं है, लेकिन बेस्ट आंसर क्या हो सकता है? ये यहाँ पर पर्यावरण की बात कर रहा है, जबकि वाइल्ड लाइफ ये क्या है? ये जीवों के संरक्षण, ये जीवों के संरक्षण की बात करता है। ये मानव हेल्थ की बात कर रहा है और ये विश्व शांति की बात कर रहा है। तो आंसर कोई भी नहीं होना चाहिए, लेकिन माना हुआ आंसर ए बोल दिया जाता है। यहाँ पर बी नहीं है, ए ही कर देना यार इसको, तो, तो बिल्कुल ही गलत हो गया है, टाइपिंग मिस्टेक हो गई है यहाँ पर, ठीक है। फुल फॉर्म के अकॉर्डिंग अगर हम आंसर देखते हैं तो आंसर कोई भी नहीं हमें मिलेगा, लेकिन ये मान के चल लेना कि इसका जो आंसर्स हमें मिल जाता है वो कौन सा मिल जाएगा, वो ए मान लिया जाएगा, बता दिया जाएगा, ठीक। हाँ ए हो सकता है, इसलिए आंसर ए हमें मिलेगा। ये है फुल फॉर्म से ध्यान रखना सब। कीटनाशकों का ज्यादा इस्तेमाल क्या होगा? कीटनाशकों का बहुत ज्यादा इस्तेमाल कर दोगे, कीड़ों को मारने में इस्तेमाल, पेस्टिसाइड करोगे तो एयर पॉल्यूशन फैलाएंगे, नॉइस पॉल्यूशन फैलाएंगे, वाटर पॉल्यूशन फैलाएंगे, या ये सभी। बहुत बढ़िया देवेंद्र। तो आंसर ये सभी, दोबारा सोच लो भाई, डी सरकारी ऑप्शन नहीं, अब तो बीमारी हो गई है। एक बात बताओ, जब आप <clears throat> खेतों में कीटनाशक का इस्तेमाल करते हो तो क्या उस समय पर साउंड पॉल्यूशन होता है? सोच के बताओ। साउंड पॉल्यूशन तो यार बिल्कुल नहीं होगा। अगर साउंड पॉल्यूशन नहीं है तो डी भी तो नहीं होगा। कीटनाशकों का बहुत ज्यादा इस्तेमाल या तो सॉइल पॉल्यूशन करेगा, यानी कि लैंड पॉल्यूशन करेगा ये, ठीक, या फिर वाटर पॉल्यूशन करेगा। समझ में आ गया पॉइंट? या तो मिट्टी बर्बाद करेगा या पानी बर्बाद करेगा, ठीक है। तो 29 का क्या आंसर हो गया? सी ऑप्शन हो गया है। अगला पॉइंट, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण के लिए हानिकारक है? तो पर्यावरण के लिए हानिकारक कौन सा होगा? कपड़ा, धातु, प्लास्टिक, कागज, बताइए जल्दी से। पर्यावरण के लिए हानिकारक। एडी राज यार कितने समय के बाद आ रहे हो तुम, हैं? चलो वो होगा प्लास्टिक, वो होगा प्लास्टिक, बिल्कुल ठीक है। तो अगला 2013 का हम पेपर करेंगे, UPTET का EVS का पेपर है ये जो अब हम करने वाले हैं 2013 का। याद रखना 2012 में UPTET नहीं हुआ था, 2011 में हुआ था UPTET, उसके बाद 2013, 14, 15, 16, 17 में हुआ था, ठीक है। तैयार है सब लोग? लास्ट में बताना मुझे टोटल कितने कितने मार्क्स आ रहे किसके। अगला हिंदी, हिंदी, अरे हिंदी नहीं है। भारत के राज्यों में से निम्न में होना चाहिए। भारत के राज्यों में से किस राज्य की कोई समुद्री सीमा नहीं है? In which of the Indian state has नो मैरीन टाइम बाउंड्री, बताओ आंसर क्या होगा? ये लो, हिंदी की बिंदी और हिंदी दोनों को हटा दिया मैंने। <clears throat> ठीक, तो समुद्री सीमा नहीं है, गुजरात की है, गोवा की है। भैया राजस्थान वालों ने सागर नहीं देखा, उन्हें जाना पड़ता है समुद्र देखने। बिल्कुल ठीक है, आंसर सी आपको मिलेगा। नेक्स्ट पॉइंट, किसी नदी के प्रदूषण स्तर को मापा जाता है, तो ये कितना आसान क्वेश्चन है। किसी नदी का प्रदूषण स्तर बीओडी के द्वारा मापा जाता है। अब मुझे आप लोग बताओ, बीओडी अगर ज्यादा होगा तो जो प्रदूषण स्तर है वो कैसा होगा? ठीक है, बीओडी अगर ज्यादा है तो प्रदूषण नदी में ज्यादा होगा या कम होगा? बताइए जल्दी से क्या इसका आंसर होगा। ठीक है, जल्दी से आंसर बताते हुए चलना। और भैया सेशन को लाइक वाइक कर दिया करो यार, मतलब हद है तुम लोग तो बस। ठीक, चलो आंसर की हम बात कर लेते हैं। प्रदूषण का स्तर भी ज्यादा हो जाएगा, तो BOD is directly proportional to प्रदूषण का स्तर। ठीक है, अगला पॉइंट, वायरल संक्रमण कौन सा है? वायरल संक्रमण का मतलब वायरस की वजह से होने वाली बीमारी कौन सी है? टाइफाइड है, कॉलरा है, जुकाम है, मलेरिया है। ठीक है, बहुत ही सिंपल हमें मिल जाता है। अच्छी क्या बोलेंगे, अरे यार सारे जुकाम के वायरस फैला रहा है। ठीक है, तो ध्यान रखना वायरस संक्रमण जुकाम है, कॉमन कोल्ड वायरस की वजह से होने वाला संक्रमण है, जबकि बाकी मलेरिया और कॉलरा ये बैक्टीरिया के कारण होने वाली बीमारी है। और मलेरिया किसकी वजह से होती है? ये प्रोटोजोआ के वजह से होने वाली बीमारी हमें मिल जाती है। अगला, भारत में कृषि को प्रभावित करने वाला मौसम का सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा है? टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, पवन या वृष्टि। ये वृष्टि क्या है पता नहीं, क्या लिख देते हो सर आप भी वृष्टि वृष्टि। बताओ भैया आंसर समझ में आ गया सबको? इंग्लिश में एक बार देख लो, वृष्टि होता है बारिश, और आजकल बारिश नहीं होगी तो गेहूं की फसल हो जाएगी बर्बाद। ठीक है, तो इसलिए आंसर क्या मिलेगा? वृष्टि मिलेगा। बारिश मॉनसून पर निर्भर करती है हमारी खेती।
अगला, वायुमंडल की सबसे ठंडी परत, कितनी ठंडी? सबसे ठंडी मतलब कितनी ठंडी? यहाँ पर तापमान लगभग माइनस नब्बे डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है। तापमान कितना हो जाता है? लगभग माइनस नब्बे डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है ये टेम्परेचर। ठीक है, तो आंसर बताओ आप फटाफट। आयन मंडल देवेंद्र बी बता रहे हैं, मध्य मंडल उमेश यादव। यार सैटरडे संडे को तो सुबह के समय पर ही होती है, दस बजे के आसपास हैं। मंडे टू फ्राइडे होती है चार बजे, सैटरडे संडे को मैं दस बजे क्लास लेता हूँ। कल तो क्लास ले नहीं पाऊंगा। ठीक, वायुमंडल की सबसे ठंडी परत कौन सी मिलती है? तो आंसर मिल जाते हैं हमारे पास मध्यमंडल, मेसोस्फीयर। अगला, निम्नलिखित में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस है? Sulphur dioxide, argon, oxygen, methane. बताइए निम्नलिखित में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस है? Sulphur dioxide green house gas है। हम्म, सर सल्फर डाइऑक्साइड ये तो एसिड रेन करती है, लेकिन ग्रीन हाउस गैस है। चलो ऑर्गन, ऑर्गन नहीं है, ऑक्सीजन भी नहीं है, लेकिन मीथेन, अरे सर सल्फर से ज्यादा तो मीथेन ग्रीन हाउस गैस फैलाती है। तो आंसर डी मिल जाएगा हमें, आंसर डी मिल जाएगा हमें। <laughs> हाँ स्वीटी जी चलिए आपकी रिक्वेस्ट, और फिर मुझे कहीं बाहर भी निकलना है तो कल क्लास नहीं हो पाएगी। अगला पॉइंट, भारत में प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू हुआ? यार कितना हलवा क्वेश्चन, प्रोजेक्ट टाइगर। तो प्रोजेक्ट टाइगर शुरू हुआ था 1973 में। ठीक है, प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत 1973 में हुई थी। ठीक, ये यहाँ पर हम देख लेते हैं। अगला पॉइंट, ये कुछ लग रहा है ठीक ठाक। पृथ्वी तल पर उस काल्पनिक रेखा को क्या कहते हैं जो 180 डिग्री याम्योत्तर पर खींची गई है? 180 डिग्री याम्योत्तर पर खींची गई है, तो हमारी पृथ्वी कुछ इस तरीके की है। अब 180 डिग्री याम्योत्तर का मतलब क्या होता है कि इस प्रकार से खींचे जाने वाली रेखाएं याम्योत्तर रेखाएं कही जाती हैं, यानी कि ये आपको देशांतर की बात कर रहा है, क्योंकि अक्षांश वैसे भी 90 से ज्यादा होती नहीं है। अरे श्रुति, अक्षांश 90 से ज्यादा नहीं होती है। ठीक है, तो 180 डिग्री देशांतर रेखा अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा कही जाती है। अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा। प्रधान याम्योत्तर रेखा, ये इंपॉर्टेंट है, ये होती है 0 डिग्री देशांतर रेखा। जीरो डिग्री देशांतर प्रधान याम्योत्तर कहा जाता है। क्या बोला जाता है इसको? जी एम टी, ठीक है। और 180 को अंतरराष्ट्रीय तिथि रेखा, इंटरनेशनल डेट लाइन कहा जाता है। अगला पॉइंट देखेंगे, ए आंसर। नेक्स्ट पॉइंट, निम्नलिखित में से किस राज्य में गल्फ ऑफ मन्नार मरीन राष्ट्रीय पार्क है? यानी कि मन्नार की खाड़ी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान, बताओ। हाँ, लंदन से गुजरती है देवेंद्र, बिल्कुल ठीक आपने बोल दिया। फिलहाल यहाँ पर बात बताओ कि मन्नार की खाड़ी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, गुजरात या फिर अंडमान निकोबार द्वीप में? बिल्कुल ठीक, मन्नार की खाड़ी जो स्थित है वो तमिलनाडु में, तो राष्ट्रीय पार्क भी तो तमिलनाडु में ही मिलेगा। आंसर ए बिल्कुल सही हमें मिल जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में लिंग अनुपात कितना है? 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में लिंग अनुपात कितना है? 940 पर 1000, 916 पर 1000, 982 पर 1000 या 920 पर 1000। मतलब क्या है ये? 1000 पुरुषों पर महिलाओं की संख्या, ठीक है। तो क्या है आंसर? 940। यानी कि क्या बोला गया है? ये बोल रहा है कि 940 महिलाओं पर 1000 पुरुष का अनुपात बनता है ये। बहुत बढ़िया, ठीक है। अगला पॉइंट, निम्नलिखित में से किस एक प्राणी को किसान का मित्र कहा जाता है? यार बहुत ही आसान क्वेश्चन देखते हो आप यहाँ पर। किसान का मित्र किसको कहा जाता है? चींटी, कछुआ, केंचुआ, मक्खी, तितली। तो किसान का मित्र कहा जाएगा किसको? तो आंसर है केंचुए को। किसान का मित्र केचुआ होता है, क्योंकि केचुआ क्या करता है? केचुआ मिट्टी, केचुआ क्या करता है? मिट्टी को उपजाऊ बनाने का काम करता है, मिट्टी को उपजाऊ बनाता है, खाता रहता है, निकालता रहता है, मिट्टी उपजाऊ होती रहती है। हाँ, प्रिंस बंसल जो CTET की, सॉरी जो रीट की क्लास है वो मंडे से शुरू हो जाएगी। UPTET रीट कंबाइन चलेगा, क्योंकि सिलेबस लगभग 90% एक ही जैसा है। पर्यावरण को बचाने के लिए चिपको आंदोलन कौन से राज्य में हुआ था? तो आपको पता ही है चिपको आंदोलन कौन थे? सुंदर लाल बहुगुणा, ये चिपको आंदोलन के संबंध में थे ये।
पंखी जी मेरी क्लास मंडे टू फ्राइडे चार बजे होती है। मंडे टू फ्राइडे जो क्लास होती है वो फोर पी एम पर होती है। सैटरडे संडे को मैं दस बजे के आसपास लेता हूँ। आंसर उत्तराखंड है। और क्लास के लिंक के लिए आप एक तो चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पर ऑल रिमाइंडर कर दो। दूसरा एक और काम कर लो, टेलीग्राम ग्रुप में अगर आप किसी में ज्वाइन हो तो जल्दी से मेरा भी टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए ताकि क्लास का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। ठीक है, अगला पॉइंट, जीवों के व्यवहार, मतलब जीव जंतु कैसे आ, अपना व्यवहार शो करते हैं। हाँ श्रुति, मैं एसएसटी पढ़ाऊंगा चार बजे ही, कब? थर्सडे और फ्राइडे को। चार बजे ही एसएसटी भी पढ़ाऊंगा थर्सडे और फ्राइडे को। ठीक है, मंडे से प्रिंस आपको बता दिया, बंसल आ, प्रिंस भाई। चलो, इसको कहा जाता है इकोलॉजी, नहीं इसको कहा जाता है इथियोलॉजी। इथियोलॉजी क्या है? बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म, जीव जंतुओं का अध्ययन कि जो कुत्ता है वो कैसा बिहेव कर रहा है, बिल्ली कैसा बिहेव कर रही है। हाँ अनुराग, अगर आपको सुपर TET देना है या KVS देना है तो साइंस वालों को भी एसएसटी पढ़ना पड़ेगा अनुराग, ये पॉइंट ध्यान रखना। CTET में ही ऐसा है कि साइंस वाले एसएसटी नहीं पढ़ेंगे, लेकिन अगर बात कर लेता हूं मैं KVS की तो वहां पर आपको पढ़ना पड़ेगा एसएसटी को, हिस्ट्री और ज्योग्राफी को। ठीक, चलो अगला पॉइंट है, समुद्री शैवाल किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? तो सागरीय खाद्य पदार्थ, सागरीय खाद्य पदार्थ, तो सभी प्रकार के सागरीय खाद्य पदार्थ जो होते हैं वो क्या मिलेंगे? आयोडीन का सोर्स मिलेंगे। ठीक है, आयोडीन का स्रोत मिलेंगे। अगला पॉइंट, शक यानी कि लाइकेन क्या होता है? एक परजीवी है, एक प्रकार का केमिकल है, एक प्रकार का ऑटोट्रॉप स्वपोषी है, या फिर ये संबायोटिक यानी कि सहजीवी हमें मिल जाता है। दस बारह के आसपास तक मिल जानी चाहिए आपको CTET के आंसर की।
अनुराग, कोई जीरो कुछ नहीं होता, अगर आप जीरो हैं तो आपको बस जीरो से पहले क्या कर देना है, आपको जीरो से पहले एक लगा देना है, आप हंड्रेड परसेंट हो जाएंगे। तो तैयारी नहीं पता तो कोई नहीं, आज से ही शुरू कर देंगे, ठीक है। चलो, ये है सहजीवी, भैया लाइकेन सहजीवी मिलता है हमें, समझ लेना ये पॉइंट, क्लियर। अगला, सीएनजी का ईंधन के रूप में इस्तेमाल कहाँ होता है? वाहनों में होता है, कारखानों में होता है, खाना बनाने में होता है, या वाहन और कारखानों में होता है? बताओ आंसर। पाखी कह रहे हैं कि सर मैंने हल्के एक मंथ ही क्लास ली है। अच्छा, नाइन्टी फोर <laughs> नाइन्टी फोर में तो बड़े आराम से हो जाएगा पाखी। ईंधन के रूप में इस्तेमाल होता है इन दोनों जगहों पर। खाना बनाने में किसका इस्तेमाल होता है? एलपीजी का इस्तेमाल होता है। तो मैं सीएनजी के कंपोनेंट बता चुका हूँ। एलपीजी के कंपोनेंट क्या होते हैं? तो इसके कंपोनेंट हैं प्रोपेन और ब्यूटेन, ठीक है, ध्यान रखना ये यहाँ पर। पर्यावरण जागरूकता किसके द्वारा विकसित की जा सकती है? व्याख्यान लेक्चर दे करके, फील्ड ट्रिप बच्चों को घुमा करके, ग्रुप डिस्कशन के द्वारा, या पढ़ने के द्वारा कि किताब पढ़ लो बेटा, किताब में तो लिखा ही है ना। तो बताओ क्या होगा यहाँ पर। सचिन यादव, मेरे टेलीग्राम का लिंक आपको मिल जाएगा at the rate M A H E N D R A without any space, सब कुछ टाइप करना है जीरो टू। ये ग्रुप है जहां पर आप क्वेश्चंस पूछ सकते हो, और at the rate same Mahendra sir zero four ये आपको टेलीग्राम का चैनल मिल जाएगा जहां पर आप पर्सनली मैं जो नोटिफिकेशन, जो भी क्लास के नोटिफिकेशन सेंड करता हूं वो आपको मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये दोनों ज्वाइन कर लीजिए। पर्यावरण जागरूकता किसके द्वारा सृजन किया जाता है? तो बहुत सिंपल है, बच्चों को घुमाएंगे, फील्ड ट्रिप पर लेकर के जाएंगे तो ज्यादा बेहतर तरीके से देख सकते हैं वो, ठीक है। अगला, एलपीजी किसका संक्षिप्त रूप है? एलपीजी का शॉर्ट फॉर्म क्या है? लोड, लोक, अच्छा लोक, flock, paid game, local passenger, ये भी ठीक है, लोकल पैसेंजर गाड़ी होनी चाहिए एलपीजी। बताओ आंसर है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। आंसर क्या है? Liquefied petroleum gas. Gas local petroleum gas नहीं होगा ये, ठीक।
अच्छा, लिक्विफाइड पेट्रोल, सॉरी, यहाँ पर 18 नंबर क्वेश्चन को थोड़ा सा मैं ऑप्शन ठीक कर देता हूं, ठीक है, ये है यहां पर और सेम ये यहां पर है, ठीक है। चलो अगले पॉइंट की ओर देख लेते हैं अब हम। <laughs> पृथ्वी तक पहुंचने से पहले ओजोन परत किन किरणों को अवशोषित, किन किरणों को अवशोषित कर लेती है, बताइए जल्दी से। पृथ्वी तक पहुंचने से पहले किन किरणों को अवशोषित कर लेती है? चलो, तो पराबैंगनी किरणें हैं, बहुत बढ़िया। अल्ट्रा वायलेट रेज, जिनको हम यूवी रेज भी कहते हैं, ठीक, ओजोन परत इनको अब्जॉर्ब कर लेती है। चमगादड़ एक मैमल है, क्यों? चमगादड़ एक स्तनधारी है, क्यों? क्योंकि वह उड़ता है, उड़ता है तो चिड़िया होना चाहिए, मैमल थोड़ी होना चाहिए, क्योंकि वह रात्रि को जाता है तो उल्लू हो जाएगा, शाकाहारी होगा तो गाय बकरी बोल दिया जाएगा। लेकिन चमगादड़ स्तनधारी है क्योंकि वह अपने ही समान बच्चे पैदा करता है, अपने ही समान बच्चे देता है, ठीक है। आंसर डी हमें मिल जाता है। इसी प्रकार से जब हम बात कर लेते हैं व्हेल की, तो व्हेल भी एक स्तनधारी हमें मिल जाती है, ठीक। Saroj Pal good morning, late हो गए सरोज भाई काफी ज्यादा। अगला, पर्यावरण की परिभाषा क्या है? अबायोटिक और बायोटिक घटक, समुद्र तल के नीचे पृथ्वी पर वस्तुएं जो हमको घेरती हैं, उपरोक्त में से कोई नहीं। पर्यावरण क्या हो जाएगा? चलो आंसर देख लेते हैं। पर्यावरण हो जाएगा कि अबायोटिक और बायोटिक कंपोनेंट ये किसमें, हमारे पर्यावरण में आएंगे, और यही तो हमें घेर रहे हैं, यही तो हमें घेर रहे हैं। क्लियर? ठीक है। इसके क्वेश्चन में सी क्या बोल रहा है? पर्यावरण परिप्रसारण मतलब जो हमको घेरा हुआ है। हम्म, बात तो ये भी है। चलो इस क्वेश्चन को मैं डाउट में डालता हूँ। इस क्वेश्चन का आंसर यार सी भी हो सकता है। बात तो बिल्कुल सही बोली है, ये तो मैंने देखा ही नहीं। इक्कीस में का इसको डाउट में रखते हैं, इसको आगे कंटिन्यू करेंगे, डिस्कशन करेंगे कि क्या हो सकता है, क्योंकि अबायोटिक और बायोटिक हमको घेरे हुए है और जो घेरा हुआ है वही पर्यावरण है। बात तो बिल्कुल ठीक है, ऑब्जेक्शन तो बनता है UPTET वालों पर। चलो कोई दिक्कत नहीं है, आगे देखेंगे।
निम्नलिखित में से अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों में कौन सी संस्था वन्य जीव संरक्षण के प्रति समर्पित है? यूएनएफपीए फुल फॉर्म क्या होगी इसकी? UNFPA United Nation Fund for Peoples. आहा, कुछ मिस हो रहा है। यूएनएफपीए इसकी फुल फॉर्म मिलती है हमें यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड। हाँ, मैंने कहा ना कुछ मिस हो रहा है। यूएनएफपीए क्या होगा? United Nation Population Fund. UNDP क्या होता है? United Nation Development Programme. UNESCO क्या होता है? United Nation Educational Scientific Cultural Organisation. और डब्ल्यू एच ओ क्या हो जाएगा? World health organisation. तो यार इनमें से मुझे नहीं लगता कि कोई आंसर सही होगा, ठीक है, इनमें से कोई आंसर सही होगा मुझे नहीं लगता। लेकिन देखो मैंने इसलिए ई भी रख रखा था, लेकिन अगर सबसे अप्रोप्रिएट आंसर की बात करते हैं तो वो यूएनडीपी आपको मिल जाएगा, क्योंकि डेवलपमेंट प्रोग्राम की बात कर रहा है ये, ठीक है, तो ये मिल जाना चाहिए, तुक्का मान सकते हैं हम डब्ल्यू एच ओ जेनेवा। <laughs> चलो ठीक है, ठीक बात समझ में आ गई यहाँ तक। इनमें से कोई भी वन्य जीवों के लिए काम नहीं करता है, इनमें से कोई भी वन्य जीवों के लिए काम नहीं करता है, ठीक है। यहाँ पर अगर यूएनईपी होता तो आंसर बेहतरीन होता, यहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू एफ होता तो आंसर सही होता, यहाँ पर पेटा होता तो आंसर सही होता। ठीक, समझ में आ गया पॉइंट यहाँ तक? <laughs> चलिए जी दीपा जी, चलिए भाई बिल्कुल। और रमेश जी क्या बोल रहे हैं? कृत्रिम वर्षा के लिए मेघ बीजन प्रयोग किया जाने वाला रसायन कौन सा है? Silver nitrate, potassium bromide, silver iodide, potassium nitrate. क्या आंसर मिलेगा यहाँ पर, जल्दी से बताइए। कृत्रिम वर्षा के लिए मेघ बीजन के लिए प्रयुक्त रसायन, तो मेघ बीजन मतलब क्या होता है? आर्टिफिशियल रेनफॉल होता है मेघ बीजन, आर्टिफिशियल रेनफॉल मेघ बीजन कहा जाता है।
कृत्रिम वर्षा। कृत्रिम वर्षा के लिए सिल्वर आयोडाइड का इस्तेमाल किया जाता है। कृत्रिम वर्षा के लिए क्या यूज करते हैं? सिल्वर आयोडाइड। सिल्वर आयोडाइड के साथ क्या मिलाते हैं? प्लस सॉलिड, सॉलिड नहीं बोलूंगा मैं, बोलूंगा प्लस सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड। चलो ठीक है, सॉलिड ही लिख लेते हैं। ठीक है, सॉलिड CO2 को छिड़क देते हैं उस पर। बायोडीजल किससे तैयार किया जाता है बताओ यहाँ पर? बायोडीजल के लिए, बायोडीजल के लिए क्या तैयार होता है? यूट्रिकुलारिया, जेट्रोफा, देवदार, यूकेलिप्टस। तो आंसर बिल्कुल ठीक और आसान सा क्वेश्चन, जेट्रोफा का प्रयोग करते हैं बायोडीजल के लिए। जेट्रोफा बायोडीजल के लिए प्रयोग किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखेंगे। ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? 21 मार्च, 16 सितंबर, 25 अप्रैल या 5 जून। ओजोन दिवस तो बहुत ही सिंपल है, 16 सितंबर को ओजोन दिवस मनाया जाता है। 21 मार्च को क्या मनाया जाता है? 21 मार्च को मनाया जाता है वन दिवस। ठीक, 5 जून को क्या मनाया जाता है? पर्यावरण दिवस। 25 अप्रैल को कुछ भी नहीं है भाई, 25 अप्रैल को मलेरिया होता है। अरे वाह भाई, बहुत ही बढ़िया, मलेरिया दिवस। और 24 अप्रैल को मनाते हैं हम पंचायती राज दिवस। ठीक है, 24 अप्रैल पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। क्लियर। अगला पॉइंट देखेंगे, सिल्वीकल्चर किससे संबंधित है? सिल्वीकल्चर, देखो सिल्वी लिखा हुआ है, सेरी नहीं लिखा है, सिल्वीकल्चर। ठीक है, सिल्क से क्या है? सिल्क से होता है सेरीकल्चर। ठीक, फूलों से होता है फ्लोरिकल्चर। ठीक है, लेकिन सिल्वीकल्चर किससे संबंधित है? तेंदुलकर का बर्थडे भी होता है भाई, क्या बात है। सिल्वीकल्चर आंसर ए आपको मिल जाएगा, आंसर ए मिल जाएगा। वन और वन्य उत्पादों से संबंध रखता है सिल्वीकल्चर। यूपी का पेपर है भैया, चंद्रप्रभा तो पूछ ही लेता है। चंद्रप्रभा कहाँ पर है? लखीमपुर खीरी, चंदौली, लखनऊ, वाराणसी। चंद्रप्रभा कहाँ पर मिलेगा? सेशन पसंद आ रहा है तो भैया सेशन को लाइक वाइक भी कर दिया करो यार, गायब ही होते हो तुम लोग तो, बिल्कुल ही कंजूसी करते हो लाइक करने की। चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? तो आंसर है चंदौली में। आंसर क्या है? चंदौली। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीयक श्रेणी का उपभोक्ता है? तो देखो सबसे पहले हो गया है पेड़ पौधे, इनको खाएगा कोई कीड़ा, या इनको खा लिया किसने? बकरी ने, इनको खा लिया हाथी ने, ठीक है। कीड़े को किसने खा लिया? कीड़े को खा लिया सांप ने, बकरी को खा लिया शेर ने। कभी कभार हाथी शेर पर भी, शेर हाथी पर भी साफ कर जाता है, तो शेर तो होगा ही नहीं, ठीक। द्वितीयक श्रेणी मतलब ये तो हो गया प्राथमिक श्रेणी, ठीक है, और ये हो गया द्वितीयक श्रेणी, ठीक। और बकरी को शेर की जगह पर आप क्या लिख सकते हो? आप लिख सकते हो लोमड़ी ने खाया, लोमड़ी को खाया शेर ने। तो द्वितीयक में आ गया सांप, क्योंकि देखो बकरी और हाथी तो है ही नहीं। समझ में आ गया पॉइंट? आंसर क्या हो जाएगा? बी आ जाएगा, ठीक है। चलो अगला पॉइंट हम देखेंगे यहाँ पर, झूम बराबर झूम। भाई झूम खेती कहाँ होती है? केरल, बिहार, मेघालय, तमिलनाडु। झूम खेती। आंसर बताना जल्दी से इस सेशन को फटाफट से एक बार यार, जिन्होंने नहीं किया ना लाइक, वो फटाफट लाइक करो। मतलब क्यों आपको हर बार याद दिलवाना पड़ता है लाइक कर दो, हैं कर दिया करो यार खुद ही। झूम खेती कहाँ पर होती है? तो बिल्कुल ठीक है, मेघालय, नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में झूम खेती काफी फेमस हमें मिलती है, ठीक है, मेघालय में हमें मिल जाती है। अगला पॉइंट देखेंगे, शुष्क बर्फ क्या होती है? ड्राई आइस क्या होती है? अमोनिया का रूप है ड्राई आइस। क्या सही कहा मैंने? बताओ, शुष्क बर्फ किसका एक रूप हमें मिल जाता है? अमोनिया, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन या ऑक्सीजन? तो इसका जो मिलेगा हमें वो क्या मिलेगा? झूम खेती मतलब शिफ्टिंग फार्मिंग, रीट, UPTET, super TET. यार इतना सिंपल क्वेश्चन गड़बड़ करोगे तो कैसे TET पास करोगे? कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। ड्राई आइस होती है solid carbon dioxide, solid carbon dioxide dry ice होती है। तो ये क्वेश्चन हमें मिल रहे थे। जिन भी मेरे दोस्तों को प्लस सब्सक्रिप्शन पर आना है वो M S M code use कर सकते हैं टेन परसेंट डिस्काउंट के लिए। कॉइन का डिस्काउंट उनको अलग से टेन परसेंट लेना पड़ेगा, ठीक। बाकी तो आपको पता है ये टेलीग्राम चैनल दिया गया है, ये टेलीग्राम ग्रुप है, ये टेलीग्राम चैनल है। Hello Teachers का टेलीग्राम चैनल भी ऊपर बताया गया है। और सेशन कैसा लगा तो लाइक शेयर करके जरूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मंडे से कुछ नया मिलने वाला है, तो तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए। Have a nice day, take care and bye bye.